आज हम मिक्स सब्दियों का पुलाव बना रहे हैं इसके लिए हम जो इंगेडियन्स चाहिए वो नोट कर ले इसके लिए मैंने दो काजरे लिए हैं और उनको मैंने कूप में काट लिया है अदा केलो मटर है दो अदर आलू क्यूप में काटे हैं दो अदर दरम्यान भ्यास बारी काट लिए है दो अधर तमाटर है उनको काट लें ओलe 3-4 कौप सफेय जीरा 1 टेबल फूंड दो अदर द हमने चिकन क्यूप ले ने और इसके साथ यह लोंगे है पांच यह लोंगे तेज पत्ते नाज़नी की स्टिक्स ने दो ले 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 आप 1 टीस्पून काली मिर्चा है हरी मिर्चे है दो बारी काट ले एक टेबल स्पून मैंने सॉट लिया है अद्रक लेहसन का पेस्ट है यह दो टेबल स्पून है इसके अलावा यह पासमती चावल है यह मैंने तीन कप लिए है उनको साफ करके मैंने 20 मिनुट के लिए भी गोल लिया है वीवर सबसे पहले हम पॉट में और डालेंगे प्यास शामी कर देंगे प्यास को हमने गोल्डन ब्राउम करना है और इतना ब्राउम करेंगे कि हम जब उसमें पानी शामीर करें तो उसका कलर लिख लिए अब हम सारे गर्म साले जो साबूत है और डाल देंगे तेज पते दाल चीनी काली मिर्च लांगें भी हम इसमें डाल देंगे इसवाची बदो करेंगे ते बड़ाई टोपाइब लाईब बड़स्टों में त्पीतों के बादाब, यौ गोओते तो बॉलिएमिएगा भादा है यौ तो बड़ाएमिए यौगा पाली अलवाएमिा यौगा जाता लिए नाचिए यौगओ जाएमिए काले एवाएमिआ हाएमिएगाहिएजे। अधरक लेस्टर का पेस्ट आलेगे अधरक लेस्टर को पेस्ट को थोड़ा सा ठ्राइटार काई तरह हम इसे पानी डालेगे मैं इसमें अधर ग्रास पानी डाल है इस पे हम आलू शामिल कर देंगे मतर और गाजर भी शामिल कर देंगे यह तमाटर है यह हम इस पे शामिल करेंगे कि इसलो भी सेमाटर है और जार करेंगे कि आल इसलिएके ते एंगे ब्मेट मेटवार है आजिएके, के में इसलिएका नwhीर भी समिल करेंगे अब हमने इसको हिला दिये अब हम इसको धाम कर पकाएंगे इती देर जब तक के सब्दियां कर जाएं अब हम इसको चिकन त्यक्योग सामिल करना लगेंगे इसे नहीं रहने दूट चिकन चामिल चामिल कर देंगे इसे अन्य नहीं नहीं कर देंगें जब चिकन प्योग वशी करण मिक्स हो जाएं अब इसमें पानी निकाल के पानी निकाल के पानी निकाल के आप पानी प्हेंगे और दाल जोगें अब हम इसके पानी डालेंगे इसना पानी डालेंगे अबस चावल में रूप जाएंगे अब हम इसमें इतना पानी डाला है कि चावल इसमें अची तरह से डूप गया है अब हम इसे डब कर पकाएंगे अब हम इसको दम्यानी आज पर छोड़ देंगे दस मिनट के लिए और वकफे वकफे से इसमें हम चमब चलाएंगे अब हम इस को दम्यानी रूप पर चावलों को दम्यानी वाला है अब इस पोजिशन में हम इसको दम्यानी देंगे अब हम इसको बिल्कुल हर्की आज़ पर 15-20 मिल्स के लिए दब देगे लिए बस हमारा मिक्स सबस्यों का पुलाओ रेडी है अब हमारा मिक्स सबस्यों का पुलाओ रेडी है